हेलो फ्रेंज क्या हाल चाले मैंसा आपका दोस्ट संजेर रहा है और आज एक और नई बड़ी और इंफरमिशन लेकर आपके सामने आजिर हूँ आज हां बात करेंगे नोटरवाइज डॉक्मेंट के बारे में यह क्या होते हैं कहां से यह नोटरवाइज कराने होते हैं और all the procedure so let's begin without wasting any time so friends notarization of document क्या होता है notarized documents वो होते हैं जो उसके उपर एक seal लगता है seal से यह साबित होता है कि हां यह documents होए बिल्कुल original है और वो documents आप कहीं भी बेश सकते हो original means कि मालों कि आपके पास original documents है और उसकी एक photocopy set है तो आप क्या करते हैं आपके 10, 12 या graduation या जतने भी आपके certificates हैं जो आप से related है वो आप लेके जाते हो कचैरी में कचैरी means court, court या local court मैं जिलंदर से था तो मैंने local court में अपने local वकील से notarize कराए थे जब भी आप court में जाएंगे आपको वहाँ पे local वकील मिल जाएंगे जो बाहर बैटे होंगे और उन्होंने उपर लिखा होगा कि notarization of the documents is done here किसी से भी आप अपने family friends है किसी से भी बूख सकते हैं जो कहीं भी कचैरी में रहता है कचैरी में काम करते हैं या कहीं भी उनका कोई link है lawyer से वैसे link की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपड़े राम से कहीं भी जो local court है वहाँ पर जा सकते हैं और अपने document notarize करा सकते हैं आपके screen पर show हो रहा हुगा यह देखें मैंने यह document आ रहा है इसमें इसमें आपको दिक रहा होगा कि यह document के उपर एक seal लगा हुआ है और वह seal पर लिखा हुआ है valid यहा अईसा लिखा होगा या notarized document लिखा होगा यहा फिर कुछ आजसा लिखा होगा कि valid anyway तो एक stamp सा लगत जाता है नोटराइजेशन क्यों जरूरी है जब भी आप कैनेडा उस्टेलिया या जर्मनी में अप्लाइज करते हैं और अगर युनिवसिटी आपके सेटिफिकेट जो है मंगवाती है जातो जातो आप सीधे उनको अपके सेटिफिकेट बेज़ेते हैं ओनलाइन कई बार य ऐसा होता ही होता है वहाँ पर आपको यह डोकुमेंट्स जो है ड्रेक्ट युनिवसिटी को मेल करने होते है मेल बाइब पोस्ट वोकी उनकी अड्रेस पर मालू यूनिएसिस्ट पर वोके वो नोटराइज डोकुमेंट मगाते हैं उनको आपको 10 12 आपकी experience certificate आपकी graduation सब करके वेजना पड़ता है एक set तो उनको पता लगता है कि हाँ यह एक original की copy है और यह यह जो certificates है यह value certificate है यह real certificates है notarization डा एक तरीका था यह वाला जो आप local court से करा सकते हैं और आपकी university को special demand करती है तो वो आप एक अलग से notarization भी होती है that is what I call German consulate यह German consulate में भी आप apply कर सकते हैं notarization के लिए जो simple notarization होती है वालो जो local court में होती है वो per copy के साफ से पैसे लेते हैं जैसे मैंने notarization कराई थी per copy के साफ से तो उनने per copy के साफ से उससे 10 रुपे या 15 रुपे लिए तो वह याद नहीं पर इतनी range होती है कि आप अभी 20 हो गया हो 10 या 15 रुपे की range के साफ से मिलते हैं अगर आपके गर का वकील होगा तो वह आपके free में कर देगा आपके डोकुमेंट जो है उनको बेजने पड़ते हैं वहाँ जाके appointment लेके ओके और बाकी Canada से लिए मैं आप सीधे notarization करके बेज सकते हो मैंने Canada के उनिवर्सिटी में apply किया था तो वहाँ पे उन्होंने मुझसे मेरी जो degree थी अगेली degree जो थी वह बाइपॉस मंगवाई थ क्योंकि वह मैंने पीटी उसके अंडर किया अपनी डिगरी तो यही था नोटराइजेशन के बारे में मुझे काफी कमेंट्स आये थे कि नोटराइजेशन बताएं अगर आपको फिर भी अभी कोई डाउट लगता है कि नोटराइजेशन के बारे में कुछ चाहिए यह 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 हो तो आप मुझे कमेंटبोक्स में लीज़ा आपको परस्नली रिप्लाइ करोंगा जाप मुझे फेस्बूक पर या मेरे इंस्टा पे मुझे परस्नली मेंसिज इसकते हैं आपकी कॉल भी अटरिएंट करूँगा ओके सो नीचे लिंक में मैं देदूँगा आपने और Instagram का आप चाहें तो इस पर जा सकते हैं, okay? और इसमें लाइव समीनाज भी होते हैं, you can also attend that and stay tuned for the next video, like, subscribe and share my this video and my all other videos stay smart and all the best to all